आप खुद को देख लो, आज आप सोचते हो कि आपके जीवन में कोई बहुत प्यारा व्यक्ति आएगा, है ना? कोई लड़का है, वो सोच रहा है बहुत प्यारी कोई लड़की आएगी, मेरा जीवन बहुत खुशहाल हो जाएगा, उसके साथ मैं रहूँगा, अपना दुख दर्द बांटूँगा, मुझे हमसफ़र मिलेगा। कोई लड़की है तो वो भी ये सोच रही है कि बहुत ही आ, मदद करने वाला, साथ देने वाला एक लड़का मिलेगा। तो हम इंसान की प्रवृत्ति यही होती है, जब तक कोई चीज़ इंसान को नहीं मिलती तब तक हमसे सब्र नहीं होता, और जब बहुत कीमती चीज़ हमें मिल जाती है तो हमसे उसकी कद्र नहीं होती। तो जब तक कोई कीमती चीज़ हमें नहीं मिलती तब तक हमसे सब्र नहीं होता, और जब कोई कीमती चीज़ हमको मिल जाती है तब हमसे कद्र नहीं होता। तो समय की कदर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। हम हफ्ते भर क्या सोचते हैं? हफ्ते भर ये सोचते हैं कि संडे आएगा, संडे को बैकलॉग कवर कर लेंगे, संडे को रिवीजन कर लेंगे, टेस्ट की तैयारी कर लेंगे, जितना छूटा है पढ़ लेंगे, स्कूल के टेस्ट की तैयारी कर लेंगे। पूरे हफ्ते हमसे सब्र नहीं होता कि संडे कब आएगा, और जब संडे आता है तो संडे का कद्र नहीं होता है, संडे को पूरी तरह से हम बर्बाद कर देते हैं। तो these Sundays will be your golden day. आप तो सब मैथ्स वाले स्टूडेंट हो, और नहीं भी होंगे मैथ्स वाले स्टूडेंट तो भी इतनी गणित तो समझ में आती होगी ना कि इन दो साल में आपके पास सौ संडे आने वाला है। आठ घंटे बाद क्या मजे करने का समय नहीं है? इसके बाद भी समय बचा हुआ है। भाई कितना सो लोगे आप? आठ घंटा सो लोगे, आठ घंटा आप पढ़ लोगे, सोलह घंटे बचे हुए आठ घंटे में से आप चार घंटे फिर भी मजे कर सकते हो। आप खेल कूद भी सकते हो अपने संडे को, आप अपने माँ बाप के साथ बैठ के बातें भी कर सकते हो, है ना। हफ्ते भर वो भी नहीं हो पाती है, तो उसका भी ये समय मिलेगा आपको। अब आपको लग रहा है नहीं पूरा संडे सिर्फ मजे करना है, सिर्फ एंजॉय करना है, एक दिन की छुट्टी, अभी तो क्लास इलेवेंथ में मैं आया हूँ। चेहरे पे जो आपकी ये हंसी है, चेहरे पे जो आपकी ये मुस्कान है, मुझे नहीं पता कि आपके दिल में असल में कितना दर्द है अंदर। अक्सर आप देखो कि हम सबके चेहरे पे एक मुस्कान होती है और दिल में बहुत दर्द होता है, बहुत पीड़ा होती है, बहुत कष्ट होता है। ऊपर ही ऊपर ही तो हम सब मुस्कुरा रहे होते हैं, अंदर ही अंदर हम सब कमज़ोर पड़ रहे होते हैं। सारा सारा दिन निकलता जा रहा है, पूरा पूरा हफ्ता महीना निकलता जा रहा है, कुछ प्रोडक्टिव नहीं हो पा रहा है। फिर भी दोस्तों के पास बैठते हैं तो एक झूठी हंसी हंसते रहते हैं, दुनिया को दिखाने के लिए कि हमें कोई दर्द नहीं है। और अक्सर ऐसा हम लोग इसलिए करते हैं क्योंकि हम लोग के पास्ट एक्सपीरियंस कुछ ऐसे रहे हैं कि जब भी हमने अपना दर्द दुनिया को दिखाया है तो दुनिया ने या, या तो उसको समझने की कोशिश नहीं की है, सुनने की कोशिश नहीं की है, और यदि सुना भी है तो कहीं ना कहीं सिर्फ मिर्च मसाला के लिए या उन चीज़ों को आपके पीठ पीछे इस्तेमाल करने के लिए। आप अपने जीवन का दर्द जाके चार लोगों से जब शेयर करते हो, चार लोगों को जब बताते हो, तो आपने अक्सर देखा है कि वो लोग आपका दर्द या तो सुनते नहीं हैं, यदि सुनते हैं तो समझते नहीं हैं, और यदि दोनों करते हैं तो उसका एक ही कारण होता है कि इन चीज़ों को, इन पॉइंट्स को कैसे आपके खिलाफ वो इस्तेमाल करेंगे, आपके पीठ पीछे कैसे आपकी बुराई करेंगे। बहुत कम लोग होते हैं जो इतने मजबूत होते हैं कि अपना सारा दर्द दिल में रखते हैं और उसके साथ भी मेहनत करते रहते हैं।
आज आप में से बहुत से बच्चे खुशी-खुशी मैच देख रहे होंगे, पर आपको पता है वो जो खुशी है वो सिर्फ ऊपर ऊपर से है, अंदर ही अंदर आप टूटे जा रहे हो, आपके दिल में दर्द हो रहा है, आपको कष्ट हो रहा है, मन में गिल्ट भी हो रहा है लगातार कि मैं ये क्यों कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, कितने महीने बर्बाद हो गए, क्या मैं जीवन में अपने लक्ष्य की तरफ सही से बढ़ रहा हूँ कि नहीं बढ़ रहा हूँ। ऊपर से कंपटीशन का प्रेशर, नन्हे मुन्ने छोटे छोटे बच्चों पे ये जो कंपटीशन का प्रेशर बना हुआ है कि सुबह उठे, मम्मी ने पूछा कैसे हो, हाँ एकदम बढ़िया। पापा पूछे बेटा कैसी चल रही पढ़ाई, पापा एकदम अच्छी चल रही है। भाई बहन ने कहा सब अच्छा कह रहे हो, सब अच्छा चल रहा है। स्कूल पहुंचे, हंस रहे हैं वहाँ पे, एक झूठी हंसी सबके सामने हंस रहे हैं, और दिल ही दिल लगातार दर्द हो रहा है कि मैं अपना कर्तव्य तो सही से कर नहीं रहा हूँ। एक डर भी लग रहा है कि क्या मुझे मेरा लक्ष्य मिलेगा, क्या मैं जीवन में सही चीज़ हासिल कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। एक गिल्ट भी साथ ही साथ हो रहा है, बड़ा ज़्यादा गिल्ट हो रहा है कि मेरे ऊपर हर कोई इतनी मेहनत कर रहा है, माता-पिता इतने पैसे खर्च कर रहे हैं, सबकी इतनी उम्मीदें हैं मुझसे, और मैं क्या कर रहा हूँ। ये गिल्ट भी लगातार होता है। होठों पे मुस्कान और जेब में गीला रुमाल होता है, दुनिया के सामने हंसते हुए दिल में रोता वो कमाल का इंसान होता है। दुनिया के सामने हंसकर दिल में तड़पता वो कमाल का इंसान होता है। आप में से बहुत लोग को लगता है कि रविवार का दिन है, अपने ग्रुप के साथ घूमने जाएंगे, मस्ती करेंगे, आज चलेंगे हम लोग घूमने, है ना, इस जगह पे जाएंगे क्रिकेट खेलेंगे या इस जगह पे जाएंगे ऐसी मस्ती करेंगे। ज़रूरी है, करो, करना बहुत ज़रूरी है आपके माइंड के लिए। माइंड को रिलैक्स होना बहुत ज़रूरी है। बस अति ना हो उसकी, अपने लक्ष्य से ना भटक जाएं। बहुत से बच्चे होते हैं रविवार को कि मेरे दोस्तों का ग्रुप आएगा, मैं पूरे ग्रुप के साथ घूमने जाऊंगा, मेरा ग्रुप आज मेरे साथ ये करने वाला है, आज मुझे अपने ग्रुप के साथ घूमने जाना है, आज मुझे ग्रुप के साथ मूवी देखने जाना है। ये सब इलेवेंथ में बहुत तेज़ अट्रैक्ट करता है, बहुत तेज़ आकर्षित करती हैं ये सारी चीज़ें कि आज रविवार का दिन है, सारे दोस्तों के साथ हम घूमने जाएंगे, मेरा बहुत बड़ा ग्रुप है। स्कूल में भी बहुत बड़ा ग्रुप बना के बैठे हैं, बहुत से लोगों से दोस्ती निभा रहे हैं। और देखना जब कठिन वक्त आता है तो कमरा बंद करके आप सिर्फ अकेले रोते हो। इस नकली ग्रुप से एक इंसान आपके काम नहीं आता है। मैं हमेशा बोलता हूँ जीवन में दोस्त बनाना बहुत ज़रूरी है। मुझसे कई बार बच्चे बोलते हैं क्या सर तैयारी करते वक्त, अपना लक्ष्य भेदते वक्त क्या हमें दोस्त यारों को भूल जाना है? नहीं, बिल्कुल नहीं। क्या माँ बाप को भूल जाते हैं? नहीं। दोस्त होने चाहिए पर लिमिटेड, अच्छे गहरे दोस्त हों। एक ऐसा दोस्त हम सब डिजर्व करते हैं जो हमारी पीठ पीछे भी हमारी इज्जत बचा के रखे। जिस महफिल में नहीं आते हो और चार लोग जब आपकी बुराई कर रहे होते हैं तो आपका दोस्त वहां पे खड़े होके बोले कि मेरे दोस्त के बारे में एक शब्द नहीं बोलेगा कोई। आपकी जो इज्जत है ना, आपकी जो रिस्पेक्ट है ना, उसके लिए उसकी self respect के बराबर आपकी इज्जत हो। ऐसे अच्छे गहरे दोस्त ढूंढो, भीड़ मत ढूंढो, वरना फिर झूठी हंसी हंसते रह जाओगे और अपना दर्द किसी को नहीं बता पाओगे।